वेल्कम टू इस चैनल के चैनल पर अगर सिट यू पसंद रहे तो प्लीज लाइप, कमेंट, अश्यर कर देगा और इस चैनल को सस्थेट कर देगा एक बार का जिक्र है एक खुबसूरत छोटे से गाउं के पास एक पुरानी और घानी वादी थी वादी में हर तरह के परंदे रहते थे मगर सबसे मशहूर चम-चम चड़िया और काकी कवा थे दोनों की दोस्ती जंगल भर में मशहूर थी चम-चम छोटी, नर्म दिल और तेज दिमाग वाली चड़िया थी जबकि काकी अकल मंद और ताक्तूर कवा था दोनों हमेशा मिलकर मसिलों का हल निकालते और जंगल के दूसरे परंदों की मदद करते एक दिन चम-चम और काकी ने जंगल के एक ने अलाके की सीर करने का फैसला किया दोनों उड़ते उड़ते एक कदीम और संसान जगा पहुँच गए जहां एक पराना जंगालूद फरज खड़ा था चम-चम को ये अजीब सा लगा कि जंगल के बीचों बीच एक फरज क्यों खड़ा है दोनों ने गरीब जाकर उसे खोलने की कोशिश की लेकिन फरज का दरवाजा बहुत भारी था मुझे लगता है कि अंदर कुछ खास है काकी ने कहा काकी ने अपनी मजबूत चौँच से फरज के दरवाजे को जोर से धकेला और चम-चम ने अपनी चहचहाहट से हिम्मत बढ़ाई आखरकार दरवाजा खुल गया अंदर का मंज़र देखकर दोनों हैरान रह गए फरज के अंदर एक परंदे का घौंसला था जिसमें चमकदार नीले रंग के अंडे रखे थे चम-चम ने खुश होकर कहा ये किसी परंदे का घौंसला है हमें उन अंडों की हिफाज़त करनी होगी वरना कोई शिकारी उन्हें नकसान पहुचा सकता है काकी ने गौर से देखा और कहा ये काम आसान नहीं होगा मगर हम मिलकर उन अंडों की हफाज़त करेंगे चम-चम और काकी ने फैसला कि वो बारी बारी घौंसले की नगरानी करेंगे चम-चम दिन में अंडों का खयाल रखती और काकी रात को पहरा देता दोनों ने मिलकर ऐसे वक्त गुजारा कि अंडों को कोई नकसान न पहुचे एक दिन जंगल में जबरदस्त तौफान आया हवाएं तेज चलने लगे और दरख धिलने लगे चम-चम और काकी को फिक्र हुई कि इंडे तौफान में खराब न हो जाएं काकी ने जल्दी से एक शाख ली और घूंसले के उर्दगर्द मजबूत हिफाज़ती दिवार बना दी जबकि चम-चम ने अपने परों से इंडों को ढान पलिया तौफान गुजरने के बाद दोनों दोस्तों ने देखा कि इंडे बिल्कुल महफूज है चंद दिनों के बाद इन इंडों में से प्यारे से चौजे निकलाए चम-चम और काकी ने खुश होकर इन नन्हे परंदों की देखभाल शुरू की चोजे चह चहाते और चम-चम और काकी के अर्दगर्द घूमते रहते चम-चम ने मुस्कुराते हुए कहा हमारी महनत ने उनन्हे प्रंदों की जिंड़की बचाई काकी ने सिर हिला कर कहा यही सच्ची दौस्ती की ताकत है जब हम मिलकर किसी काम को करते हैं तो हम हर मुश्किल को पार कर सकते हैं कहानी का सब्क दूस्ती और इतिहाद में बड़ी ताकत होती है जब हम मिलकर काम करते हैं और एक दूसरे का साथ देते हैं तो हम हर मुश्किल को आसानी से हल कर सकते हैं